वर्ल्ड हाइस ट्रेलवे ब्रिज चनाब ब्रिज तो यहां से आप देखिए चनाब ब्रिज कैसे यह है कॉंक्रेट वाला ब्राट जो यह भी चल रहा है है गाइस गुड मॉर्निंग वेलकम बैक तो मेरे चैनल वे नियू ब्लॉग तो दोस्तों जो आप मेरे पीछे देख पा रहे हो यह है चनाब ब्रिज वर्ल्ड हाइस ट्रेलवे प्रिज तो अभी मैं जो चनाब ब्रिज है कोडी वाली तरफ खड़ा हूं जिस चगह से ठीक होता है यह मेरे पीछे आप देख सकते हो जो चनाब ब्रिज है यहां से स्टार्ट होता है है तो आए तो वह सारी चीज में आपको दिखाने की कोशिश करता हूं चलिये शुरू करते हैं आगे जो दोस्तों आप यहां से डेखिए चनाब ब्रिज मैं ठीक उस जगह पर मतलब आप मैं आपको बदा हम यह एक दिवार बनाई जा रही है पत्थरों की दिवार बनाई जा रही है उपर से स्टील की वायर से इसको बांदा गया है और एक काफी मुझबूत दिवार बन रही है जो कि उसके बाद यहां पर स्लाइड जो है रुक जाएगी तो यह देखिए पूरी यहां पर दोस्तों लूज मिटी में हमी होज्थ होFirst देख़ हहा हम सब्सक्राइबूब Western जनापर कोरी तरफ तो यहाँ पर काम चल रहा है काॉंक्रिट का दोस्तों यहाँ पर देखें यहाँ पर लिखा है पी-170 मतलब पेशन नंबर 170 तो दोस्तों यह आप से यह आइडिया लगा सकते हैं कि यहाँ पर टोटल पेयर है चिनाप परिज के वह 170 पेयर है बक्कल वाली तरफ से लेकर वह कोड़ी वाली तरफ से इसको first pair भी कह सकते हैं और तो यह कितनी जादा इसकी हाइड है और यहां से इसको उपठ चणने का रास्ता भी है तो इसके अंदर अंधेर है, काफी जादा थोड़ा डर सा लग रहा है तो देखिये दोस्तो नीचे जाने का भी राष्ता है यहां पर तो यह मैं पेर के अंदर हुँ तो चलो बाहर आयाते हैं यह है जोलो आफ इस दिखाया तो अब यह जो आप सामने देख पा रहे हो तो यह आर्च है आर्च के पास मैं पहुंच गया हूँ तो दोस्तों अगर मैं अभी की बात करूं तो आर्च पे क्या काम चर रहा है तो गाइस अभी मैं देख पा रहा हूँ जो तो सामने बिल्कुल जो आर्च है अपनी आर्च के बिल्कुल यहां से काम जो हुक्त होने तो शाय कोशर्ड़ा तो यह तो ईहन पर आगगा होगा तो यहां पर जो कि में यहां से भी आ आप मैं देख पाने हो सामने केवल क्रें यह वह उपर ओसे और यहां जो है मोठ हाई भी है और यह जो कॉंक्रेट वाली पक्किट है वो सीधे आर्च की तरफ जा रही है यह सब सिच्टेशन है फलाल यहां पर जो आप देख पारे हो इसमें । दोस्तों यह जो आप सामने देख पा रहे हो काफीiate मैं आपको दिखाए रहा हूं सामने यह स्पैन है स्पैन और आर्च का दोन का जो फाउंडेशन है बिल्कुल आप देख पारे हैं और यहां पर भी अभी कुछ काम चल रहा फाउंडेशन तो कुछ बरकर्स यहां पर है और उसी के ठीक यह पूरा आर्च आप देख सकते हो यहां से तो और दोस्तों अगर बात करें हम डेक पुशिंग की तो दोस्तों यह जो डेक पुशिंग काम है काफी थोड़ा आगे की तरफ बढ़ा है जो आप देख पा रहे हो सामने स्पैन के साथ ही टच होने वाला है तूंकि यहां पे डगपशियां काम भी काफी तेजी से चल रहा है और इसके साथ यह जो सामने कॉंक्रीट का काम है वो भी फिनिशिंग पर है तो दोस्तों एक बार आप यहां से भी नज़र डालिए यह जो आप नीचे देख पा रहे हो यह नीचे जो है चनाव रीवर है जो नीचे चनाव रीवर है और ऊपर अपना चनाव प्रिज बन रहे है जो आप आर्च देख वा रहे हो और दोस्तों यह जो आर्च है और नीचे जो चनाव रीवर है जो चनाव रीवर जो चनाव रीवर बैड से लेकर ऊपर आर्च तक जो इसकी हाइट है वो 359 मीटर हाइट है जो कि इसी हाइट की वैसे इसको वल्ड का हाइस रेलवे ब्रिज बताया जाता है मतलब यह जो जो इतनी हाइट है 359 मीटर जो मैं आपको दिखा रहा हूँ इसी जगा पे सबसे यादा हाइट है चिना प्रिज की जो कि इसको दुनिया का सबसे उचा रेलवे ब्रिज बनाता है और दोस्तों यहां पे चारो तरफ जो है कि हिली एरिया काफी और यहां पे एक क्यों है पूल बीज बनाना विए काफी टफ चैलेंजिंग काम है जो कि आप देख पा रहे हो बीजो जो